अगर सिर की खोजली ने कर दिया हैं पागल तो करें ये उपाएं तो रंत मिलेगा चुटकारा आप अच्छी तरह से जानते होंगे कि जब दिन के समय आपके सिर या स्क्यालप पर खोजली होती है तो कैसा अनुभव होता है सिर में खोजली होना बालों में होने वाली कई समस्यायों में से एक है जिसके कई कारण होते हैं सामानिप और पर सिर में खोजली रुसी, स्क्यालप में खुशकी, ड्राई स्क्यालप और गंदगी के कारण होती है सिर में खुझली होने का एक कारण एक जिमा और सुराइसिस भी होता है जो तवचा सम्बंधी वीमारियां है लंबे समय तक सिर में खुझली होने पर स्क्याल प्रमुखी और बेजान हो जाती है और जब आप सिर खुझलाते हैं तो सफेद परत निकलने लगती है कई बार खुझ जाते खुझ जाते सिर की तवचा पर घाव बन जाते हैं और कई बार खुझ भी निकलने लगता है अमुमन महिलाएं सिर में खुझली होने पर तरह तरह के हेर प्रोड़क्ट वा प्रोफेशनल चिट मेंट लेती हैं लेकिन अगर आप चाहें तो कुझ घरीलू हिलाज से भी सिर की खुझली को दूर कर सकती हैं तो चलिए जानते हैं इन उपायों के बारे में नीबू का रस नीबू में एंटी से पिक गुंड होते हैं जो स्केल्प की कोशिकाओं को रिपेर करके उन्हें ठीक करता है नीबू ड्राई स्किन को नमी देने का भी काम करता है जिस से सिर में सफेद परत नहीं बनती इसके इस्तिमाल से सिर में खोजली की समस्या को आसानी से दूर किया जा सकता है इसके इस्तिमाल के लिए 2-3 टेबलस्पून नीबू का रुपए लेकर उसमें कॉटन बूल डिप करें अब इस cotton ball की मदद से scalp में नीमबू का रुपे अपलाई करें और 10 मिनट के लिए छोड़ दें अंत में पानी की मदद से scalp को clean करें समस्या पूरी तरहर ठीक हो जाने तक सप्ता में दो बारिस उपाये का प्रयोग करें सिर्की खुजली और उसी से चुटकारा मिलेगा बेकिंग सोड़ा बेकिंग सोड़ा में एंटी बैक्टीरियल वेंटी फंगल प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं यह scalp पर मौझूद हाने कारक माइक्रोब्स को भी मानता है जो इंफेक्शन, इचेनेस और हेड़ापॉल का कारण बनते हैं बेकिंग सोड़ा स्केल्प के फोन लेवल को नार्मल रखने में मदद करता है जिससे सिर्की खुजली में आराम मिलता है प्रयोग के लिए बेकिंग सोड़ा में थोड़ा सा पानी मिला कर उसका पेस्ट बना लें और स्केल्प पर हलके हाथों से रगड़ें 15-20 मिनट इसे सिर पर लगे रहने दें और कुछ देर बाद बाल धो लें समस्या पूरी तरह ठीक होने तक सप्ता में एक बार उपाये का प्रयोग करें खुजली से राहत मिलेगी नारियल का तेल जब आपकी स्केल्प डाई होती है थब उसमें खुजली काफी अधिक होती है ऐसे में स्केल्प में नमी बनाय रखने के लिए नारियल का तेल आपके लिए अच्छा रहेगा नारियल तेल की मदद से ना केवल सिर की खुजली में आराम मिलता है बलकि बालों को भी पोशन मिलता है नारियल तेल बालों की ड्राइनेस को भी खत्म करता है प्रयो के लिए रात में नारियल तेल से लगभग 15 मिनट तक सिर में मालिश करें तेल को हलका गुनगुना कर लें तो बेहतर होगा अगली सुबह बाल धोलें खुजली में आराम मिलेगा